कि हमारा अधार नंबर किस मोबाइल नंबर से लिंक्ट है तो फ्रेंड्स इसके लिए आपको सबसे पहले जाना होता है ओडाई की वेबसाइट पर जो की अधार की वेबसाइट होती है यू आई डियाई एंड दिन उसके बाद आपको एंटर कर देना होता है आपके सामने जो फस्ट वाली वेबसाइट आएंगी तो वो रहेगी आपकी अधार की आफिसल वेबसाइट आपको हाँ पर जाना है देन उसके बाद आपके सामने एक नया सा पेज ओपन होगा और इस पेज में आपको जाना है माई अधार पे माई अधार पे जाते ही आपको यहां पे कुछ आपसंश में जाएंगे जहां पे आपको जाना है अधार सर्विसेज पे और यहाँ पे जाना है आपको verify एन अधार नमबर पे देन उसके बाद आपके सामने एक और नया पेज आपन हो जाएगा यह नया पेज कुछ इस तरह से रहता है जहाँ पे आपको अधार नमबर अपना फिल करना होता है तो यहाँ पे मैं अपना अधार नमबर डालूँगा एन इसके लाबा आपने को capture फिल कर देना होता है देन आपके आपके verify पे क्लिक करना होगा verify पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ message शो होगा जो की कुछ इस तरह से रहेगा तो आप यह देख पार होंगे कि अधार नमबर अपना एक्जिट करता है मेरा अधार नमबर है और एजग्रूप बताएगा और सबसे लास्ट में आपको अधार नमबर की लास्ट तीन characters 237 तो यह बला मेरा मुवाल नमबर लिंग्ड है आधार किस नमबर से तो होप है आज कि मैं आपको समझा पाएंगे कि कौन सा नमबर आपका अधार नमबर से लिंग्ड है तो थेंक्स लोट गाइस